तो फिर से स्वागत है आपके एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ vivo v21e में आप यहाँ पे fingerprint animation kaise change कर सकते हैं। तो फिंगरप्रिंट लॉक अगर आप यहाँ पे लगा रखा है आपने, तो यहाँ पे उसका एनिमेशन कैसा होना चाहिए, जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ बैक करके। आप यहाँ पे चले जाएंगे डायनामिक इफ़ेक्ट पे, आप यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे आपको fingerprint आइकन एनिमेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे अभी आपको इस टाइप का आइकन देखने को मिल जाता है, इस टाइप का। तो यहाँ पे तो आप आइकन एनिमेशन चेंज कर सकते हैं। तो जो आपको अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे अप्लाई पे क्लिक कर लेंगे तो वही आपका अप्लाई हो जाएगा। ठीक है, तो अभी मैंने यहाँ पे कोई भी फिंगरप्रिंट सेट नहीं कर रखा है तो इस वजह से ऐसा ऑप्शन आ रहा है। तो अब यहाँ पे मैं फिंगरप्रिंट सेट कर लेती हूँ फटाफट से। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऐसा ऑप्शन आ रहा है, तो इस पर आप टच करेंगे इस टाइप से तो ये आपका फिंगरप्रिंट लॉक लग रहा है। तो अभी मैंने सेट नहीं कर रखा था, इस वजह से आपको एक बार बता रही हूँ। तो ये अप्लाई हो चुका है सक्सेसफुली और इसके बाद यहाँ पे बैक करेंगे और यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट रिकॉग्नाइजेशन एनिमेशन का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस टाइप से दिखेगा। फिंगरप्रिंट खुलने के बाद ही जैसे बूम सा होता है ना, वो इस टाइप का होता है। तो यहाँ पे आप देख लेंगे कि आपको कौन सा वाला अच्छा लग रहा है यहाँ पे, तो वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा है, तो इसको मैं अप्लाई कर दूँगी यहाँ पे और इसके बाद यहाँ पे इसको ऑन कर दूंगी और इसके बाद बैक करके आपको दिखा देती हूँ कि fingerprint animation आपका कैसा अप्लाई होता है। ये तो आइकन हो गया और ये एनिमेशन हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ पे फिंगरप्रिंट लगा रही हूँ वहाँ पे कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी खूबसूरत लगता है, तो इस टाइप से आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।